दोस्तों 2010 में एक खबर अखबारों की सुर्खियाँ बनी थी कि साइंटिस्ट ने लैब में artificial cell क्रिएट कर लिया है। इस कारनामे के पीछे थे Craig Venter नाम के एक साइंटिस्ट। उन्होंने एक्चुअल में माइकोप्लाज्मा नाम के एक बैक्टीरिया के जीनोम के कुछ हिस्से को सिंथेसाइज किया और उसको, जो कि उसके लाइफ के लिए ज़रूरी था, उस पार्ट को सिंथेसाइज किया और उसको वापस से उस सेल में डाल दिया। और जिसके बाद से वो सेल रिप्रोड्यूस तो कर पा रहा था, हालाँकि उतने बेहतर ढंग से नहीं जैसा कि एक्चुअल में पूरे जीनोम के साथ वो रिप्रोड्यूस करता है। बट उसके बावजूद भी ये एक अपने आप में एक रिमार्केबल खोज थी कि हमने लैब में आर्टिफिशियल डीएनए का कुछ पार्ट बनाया और उसको हमने सेल में डाला और वो सेल जो था कम से कम कुछ बायोलॉजिकल फंक्शन कर पा रहा है। और उसके बाद फिर 2019 में एक खबर आती है कि जैसन चिन नाम के एक साइंटिस्ट जो यूके के हैं, उन्होंने ई कोलाई जो एक बैक्टीरिया है उसका पूरा जीनोम ही सिंथेसाइज कर लिया। यानी वो जो उसका पूरा जीनोम था उसको डीएनए सिंथेसाइजर मशीन की मदद से लैब में तैयार किया गया था। तो इस सबसे हम क्या माने, क्या हम ये मान सकते हैं कि साइंटिस्ट ने एक्चुअल में लैब में artificial life क्रिएट कर ली है, या फिर हमें अभी और इंतजार करने की ज़रूरत है? और ये सवाल इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि यदि साइंटिस्ट लाइफ के बारे में इतना ज़्यादा जानते हैं तो फिर वो artificial life को लैब में क्रिएट क्यों नहीं कर लेते। तो आइए इन सभी चीज़ों के बारे में आज पता करेंगे, तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, अभी कुछ समय पहले एक सज्जन मेरी वीडियोस पर हर जगह एक ही कमेंट कर रहे थे और वो ये था कि जिस दिन साइंस एक मुर्दा आदमी को जिंदा कर देगा उस दिन मैं नास्तिक बन जाऊंगा। इसी आर्गूमेंट को एक दूसरी तरह से कहा जाता है कि लाइफ और डेथ जो है वो गॉड के हाथ में है, यानी वही लाइफ को पैदा कर सकता है और वही लाइफ को वापस ले सकता है। तो इसके जवाब में हमारे बहुत सारे नास्तिक भाई जो है जवाब देते हैं इसका कि जैसे बहुत सारी जो बीमारियां होती हैं उसमें इंसान मरने वाला होता है, लेकिन जो है हम उसको जो मॉडर्न मेडिकल साइंस है उसकी वजह से दवाइयों से इलाज से हम उसको बचा लेते हैं। तो एक्चुअल में वहाँ पर जो लाइफ जो गॉड लेने वाला था उसको हमने बचा लिया। और दूसरा जो कहते हैं कि भाई जो डेड पर्सन है उसको साइंस क्यों नहीं ज़िंदा कर पाता, यानी वो तो गॉड के ही हाथ में है, यदि आदमी मर गया तो फिर वो उसको कोई ज़िंदा नहीं कर सकता। तो उसका तो सीधा जवाब ये है कि वो तो फिर गॉड भी नहीं कर सकता। तो ये बहस जो है लंबे समय से हमारे समाज में चलती रहती है कि जो लाइफ है, क्या एक्चुअल में यदि हम लाइफ को यदि हम इतना जानते हैं, समझते हैं, जिस तरह की साइंस में जो तरक्की हुई है और जिसकी वजह से हमें पता चल गया है कि एक्चुअल में जो सेल है वो कैसे फंक्शन करता है, सेल के इवन जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके क्या-क्या फंक्शंस हैं और वो उसका पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर वो सब साइंटिस्ट जो है समझ चुके हैं। तो फिर एक सवाल उठता है कि यदि जब हम इतना सब कुछ जानते हैं तो फिर हम एक artificial cell को लैब में क्यों नहीं क्रिएट कर सकते। तो आइए आज इसी विषय पर हम बात करते हैं। दोस्तों, वीडियो के शुरू में हमने Craig Venter और जैसन चिन जो साइंटिस्ट थे, इन्होंने जो artificial cell बनाया था उसके बारे में बात की थी। तो क्या एक्चुअल में इन्होंने पूरा जो artificial cell था वो क्रिएट कर लिया था? क्या हम कह सकते हैं कि वो एक artificial life है जिसको कि लैब में क्रिएट किया गया है?
तो एक्चुअल में उन्होंने क्या किया था ये हम पता करते हैं। एक्चुअल में उन्होंने जो किया था वो ये था कि उन्होंने जो बैक्टीरिया था उसके जीनोम के कुछ पार्ट को उन्होंने लैब में सिंथेसाइज किया, यानी वो जो उसका जो जीन था वो किसी सेल के अंदर नहीं बना बल्कि उसको मशीन के द्वारा बनाया गया। ये अपने आप में एक बहुत ही रिमार्केबल बात है, क्योंकि आज तक जो है लाइफ की पूरी हिस्ट्री में जो डीएनए है वो हमेशा सेल के अंदर ही बनता रहा है और पहली बार ऐसा हुआ है कि जबकि हमने उसको लैब में क्रिएट किया है और न केवल क्रिएट किया बल्कि उसको हमने उस सेल के अंदर प्लांट किया और उसके बाद वो सेल नॉर्मल फंक्शन कर पा रहा था। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। जैसा कि आप जानते हैं कि DNA is like a brain for the cell, वही जो है वहीं से सारे इंस्ट्रक्शन आते हैं, वहीं से सारा सारी जो मशीनरी है वो कंट्रोल होती है सेल की। तो ये अपने आप में बहुत ज़्यादा रिमार्केबल स्टेप था। तो लेकिन उसके बाद जो है कुछ लोग यहाँ पर आर्गूमेंट दे सकते हैं कि भाई जो उन्होंने केवल उसका डीएनए ही तो सिंथेसाइज किया, बाकी जो सेल मेम्ब्रेन थी और उसके अंदर के जो पार्ट्स थे उनको तो उन्होंने नहीं बनाया। तो क्या हम इसको ये माने कि ये जो जो सेल था वो पूरी तरह से आर्टिफिशियल था, या हम इसको कह सकते हैं ये पार्शियली आर्टिफिशियल था, यानी कुछ पार्ट जो है हमने लैब में बनाया, बाकी जो है हमने नेचर का पार्ट लिया। तो क्या हम इसको पूरे सेल को जो है आर्टिफिशियली नहीं बना सकते? क्योंकि कुछ लोग यहाँ पर ये कह सकते हैं कि भाई आपने जो है इसको, ये आपने चीटिंग की है, आपने कुछ पार्ट तो बना लिया, बाकी पार्ट आपने जो है सेल का जो बायोलॉजी का जो जो लाइफ का जो पार्ट है उसने आप, आपने उसको वहाँ से ले लिया। तो क्या इसको हम एंटायरली नहीं बना सकते? इसको क्या हम पूरी तरह से पूरे सेल को हम डिज़ाइन नहीं कर सकते? देखिए ये बात सच है कि डीएनए जो है वो सेल का एक बहुत ज़रूरी पार्ट है जिसके के ऊपर पूरी मशीनरी डिपेंड करती है, बट जो पूरी जो मशीनरी है वो भी ज़रूरी है इस एक सेल को फंक्शन करने के लिए। और वो जो पूरी मशीनरी है वो बहुत सारे अलग अलग मॉलिक्यूल्स और उनके कॉम्प्लेक्स फंक्शन से मिलकर बनी है और जो कि पूरा साथ में एक सिंक्रोनाइज तरीके से काम करती है। और पूरे एक फंक्शनल सेल को बनाने के लिए फ्रॉम द स्क्रैच हमें बहुत सारे अलग अलग पार्ट्स को सिंथेसाइज करना पड़ेगा और उनको एक साथ में लाकर जोड़ना पड़ेगा। लेकिन ये बात सुनने में हम जितना आसान समझते हैं, ये एक बिल्कुल एक घड़ी के पुर्जों को अरेंज करने जैसा नहीं है कि आप घड़ी के अलग अलग पुर्जों को अलग अलग जगह पर बना लीजिए और उसको लाकर साथ में एक साथ असेंबल कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा छोटी हैं। सेल जो है जिन मॉलिक्यूल्स से मिलकर बना है वो मॉलिक्यूल्स है एक्चुअल में जो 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 घड़ी के जो पार्ट्स हैं उनसे बहुत बहुत ज़्यादा छोटे हैं। वो कितने छोटे हैं इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सुई की नोक पर मिलियंस ऑफ मॉलिक्यूल्स आ सकते हैं। सोचिए कितने छोटे हैं वो। और इतने छोटे मॉलिक्यूल्स को हमें हैंडल करना, उनको अरेंज करना, इस सब की टेक्नोलॉजी अब भी हमारे पास में नहीं है। इसको कुछ इस तरह से समझिए जैसे कि जो घड़ी है, घड़ी के छोटे-छोटे पार्ट्स को उठाने के लिए, उनको अपनी जगह पर प्लेस करने के लिए हमें बहुत छोटे-छोटे औजारों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे घड़ी साज को यदि आपने काम करते हुए देखा होगा तो आपने देखा होगा कि बहुत सी, बहुत छोटी सी चिमटी से काम करता है वो, क्योंकि जो छोटे पार्ट्स हैं उनको पकड़ने के लिए भी एक छोटा टूल चाहिए। जिस तरह से उन उतने छोटे पार्ट्स को आप प्लास से नहीं पकड़ सकते, उसके लिए आपको बहुत छोटी फाइन टूल की ज़रूरत पड़ेगी जिससे कि आप उनको हैंडल कर सकें। ठीक इसी तरह जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं। यदि आप, जैसे कि हम इमेजिन करते हैं कि अलग अलग मॉलिक्यूल्स को लाकर साइंस जो साइंटिस्ट हैं उसको अरेंज कर दें, लेकिन उसको उस तरह से अरेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ही छोटे हैं, बहुत ही छोटे हैं। उनको आप इतनी छोटी ट्वीज़र हमारे पास नहीं है जिससे कि हम उनको पकड़ सकें। और जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक्चुअल में जो हम जो चीज़ें अपने आम जीवन में देखते हैं जैसे वो ठोस होती हैं, उस तरह के ठोस वो नहीं होते। जो चीज़ें आपको ठोस दिखती हैं, यदि आप उनको जूम करके इतने इतने लेवल तक जूम कर सके कि आप मॉलिक्यूल के लेवल पर पहुँच जाएँ, तो आपको वहाँ पर दिखेगा कि जो चीज़ें आपको ठोस और रुकी हुई लग रही हैं वो एक्चुअल में वहाँ पर रुकी हुई नहीं है, वहाँ पर बहुत सारी वाइब्रेशंस हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं वहाँ पर। तो मॉलिक्यूल्स के लेवल पर जो है चीज़ें बिल्कुल अलग ढंग से काम करती हैं और उनको हैंडल करने के लिए बिल्कुल एक अलग ही ढंग की टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है। किसी सेल के अंदर यदि आप जूम करके देख सकें तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर बहुत कुछ चल रहा है, यानी एक वो इट्स लाइक अ फैक्ट्री जो कि लगातार चले जा रही है, जहाँ पर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स इधर से उधर पहुँचाए जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें बन रही हैं, बहुत सारी चीज़ों को तोड़ा जा रहा है। तो ये सारा फंक्शन जो है सेल के अंदर हर समय चलता रहता है एक लाइफ सेल के अंदर। कहने का मतलब है कि लाइफ कोई रुकी हुई चीज़ नहीं है। लाइफ एक्चुअल में वो चीज़ है जो कि लगातार चल रही है, जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लगातार घट रही हैं। ये समझिए कि एक इस तरह की फैक्ट्री है जो कि लगातार चल रही है। एक रुकी हुई फैक्ट्री को आप असेंबल कर सकते हैं, यानी एक फैक्ट्री को आप असेंबल करें उसके बाद उसे चला दें, लेकिन लाइफ एक ऐसी चीज़ है जो कि लगातार चल रही है और एक चलती हुई फैक्ट्री को असेंबल करना अपने आप में एक चैलेंज है। एक्चुअल में जो सेल जो है वो एक बैग ऑफ मॉलिक्यूल्स नहीं है जिसमें कि बहुत सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो ऐसे ही भरे हुए हैं। उसके अंदर जो कुछ भी मॉलिक्यूल्स हैं, जो भी ऑर्गेनल्स हैं, वो सब एक खास अरेंजमेंट में है। जैसे कि एक घड़ी के अंदर होता है, घड़ी के अंदर जो एक हर एक पुर्जा है वो एक खास अरेंजमेंट में, एक खास जगह है उसकी जहाँ पर वो फिक्स है, जहाँ पर उसका एक खास फंक्शन है। उसी तरह जो सेल के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो भी ऐसे ही नहीं एक रैंडमली भरे हुए हैं कि वो बस ऐसे ही भर दिए गए हैं। उनका भी एक खास जगह है, उनका भी एक खास फंक्शन है और उनका एक खास अरेंजमेंट है जो कि सही होना ज़रूरी है। लाइफ को आप इस तरह से नहीं बना सकते कि जैसे कि आपने टेस्ट ट्यूब में लाइफ के लिए ज़रूरी मॉलिक्यूल्स लिए, आरएनए लिया, डीएनए लिया, थोड़ा सा अमीनो एसिड लिया और थोड़ा सा थोड़े से शुगर्स लिया आपने, थोड़े से फास्फोलिपिड्स लिए और उन सबको शेक किया और लाइफ तैयार हो गई। ऐसा नहीं होता। अभी जो है साइंस इतनी तरक्की तो कर चुका है कि हम अलग अलग छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को लैब में बना सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन सबको साथ में लाकर अरेंज करना और इस तरह से अरेंजमेंट में लाना उनको कि वो एक लिविंग फंक्शनल सेल बन जाए, ये अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो यहाँ पर आकर बहुत सारे लोग ये सोचने लग जाते हैं कि जो चीज़ इतनी कॉम्प्लेक्स है, जिसको कि इतना कुछ जानने समझने के बाद भी साइंटिस्ट लैब में क्रिएट नहीं कर पा रहे, वो नेचर में अपने आप किस तरह से बनती रहती है। तो उसके पीछे ज़रूर ही कोई ना कोई बहुत ही कोई डिवाइन पावर है।
लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअल में जो लाइफ फॉर्म हम आज देख रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इवॉल्व फॉर्म है, यानी उनके पीछे अरबों साल का विकास है और इन अरबों साल के अंदर वो जो है उनके जो एक एक जो मॉलिक्यूल्स है वो बहुत ही रिफाइंड और वर्केबल फॉर्म में मौजूद है, जो कि बहुत ही अच्छे से फंक्शन कर सकता है। और उस चीज़ को हमें बिल्कुल entire from the scratch create करना लैब में वो हमारे लिए मुश्किल है, क्योंकि वो इतने जो सालों की जो नॉलेज है उस नॉलेज को समझना, उसको डिकोड करना और उसको फिर लैब में तैयार करना, ये अपने आप में चैलेंज है। तो यदि मॉडर्न सेल जो कि बहुत ही ज़्यादा हाईली इवॉल्व है और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, उसको लैब में सिंथेसाइज करना इतना मुश्किल है, तो क्या हम एक सिंपल सेल से शुरुआत नहीं कर सकते? यानी जिस समय लाइफ धरती पर बनी थी तो वो जो सिंपल जो रूप था लाइफ का, उस तरह की लाइफ हम लैब में क्रिएट नहीं कर सकते। इस तरह की लाइफ क्रिएट की जा सकती है, लेकिन उसके पीछे भी कुछ चैलेंजेस हैं। वो चैलेंजेस ये है कि हम नहीं जानते कि एक्चुअल में जो लाइफ जब धरती पर क्रिएट हुई तो एक्चुअल में वो किस तरह से थी। अभी जो हमारे पास, अभी जो हमारे सामने लाइफ का जो रूप है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है और उसको देखकर हम अंदाज़ा लगाते हैं कि उसका जो प्राचीन जो रूप होगा वो किस तरह का होगा। हम एक्चुअल में उसके बारे में अभी पूरी तरह से नहीं समझते। लेकिन मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट की Petra Schwille जो है, जो कि एक बायोफिजिसिस्ट है, उन्होंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है। उन्होंने अपनी लैब में कुछ इस तरह के synthetic सेल्स को डेवलप किया है जो कि लिविंग सेल्स के कुछ फंक्शन को मिमिक करते हैं, यानी वो उसी की तरह कुछ कुछ मूवमेंट करते हुए दिखते हैं और साथ ही में वो डिवाइड भी अपने आप हो सकते हैं। हालांकि इसके बावजूद भी हम उनको एक लिविंग सेल नहीं कह सकते, क्योंकि जो लिविंग सेल है वो बहुत सारे अदर फंक्शंस को भी अंजाम देता है जो कि उसके अंदर चलते हैं, लेकिन वो इसके दिशा में काम कर रहे हैं और उनका कहना कि हो सकता है कि आने वाले पाँच दस साल के अंदर वो पूरी तरह से एक synthetic cell को लैब के अंदर डेवलप कर लें। तो इस सारे डिस्कशन से एक चीज़ तो साफ होती है कि भले ही अभी हम एक लिविंग सेल को लैब में एंटायरली फ्रॉम स्क्रैच बना सकने की स्थिति में ना हो, लेकिन जो लाइफ है उसका फंक्शन हमें पता चलता है कि जो लाइफ है वो कोई डिवाइन चीज़ नहीं है, बल्कि वो केमिकल मॉलिक्यूल्स का एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जो कि आपस में एक अरेंजमेंट में काम करता है और जो कि पूरी तरह से केमिस्ट्री के नियमों पर आधारित है। जैसा कि हमने देखा कि जो साइंटिस्ट जिन्होंने कि डीएनए को सिंथेसाइज किया लैब में एक मशीन के अंदर, और उसके बाद जब उस सिंथेसाइज डीएनए को सेल के अंदर डाला गया तो वो एक नॉर्मल डीएनए की तरह ही फंक्शन कर रहा था। इससे ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो केमिकल मॉलिक्यूल्स हैं वो ही मैटर करते हैं। आप इसको ये भी कह सकते हैं कि उन्होंने उस डीएनए के द्वारा उस सेल के अंदर जान डाल दी, क्योंकि जब तक उसके अंदर डीएनए नहीं था वो फंक्शन नहीं कर रहा था, बट जैसे ही उसमें डीएनए डाला वो नॉर्मली फंक्शन करने लगा। कल को हो सकता है जिस तरह से साइंटिस्ट को आज डीएनए को सिंथेसाइज करने में सक्सेस मिल चुकी है, कल को वो सेल्स के अदर पार्ट्स को भी सिंथेसाइज कर लें लैब में और उसको मिलाकर किसी दिन एक लिविंग सेल भी लैब के अंदर बन जाए। लेकिन तब तक हमको एक बात याद रखनी चाहिए कि यदि कोई नेचुरल चीज़ या कोई नेचुरल फिनोमिना आज हमारी समझ में नहीं आ रहा है, आज हमारी समझ से बाहर है तो उससे किसी डिवाइन एंटिटी का होना प्रूफ नहीं होता। उससे सिर्फ इतना ही पता चलता है कि अभी हमें और ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है, हमें और ज़्यादा खोजने की ज़रूरत है जिससे कि हम उसको समझ सकें। अतीत में बहुत सारी चीज़ें हमारी समझ से बाहर थीं जिसके लिए गॉड से लेकर तमाम अलग-अलग तरह के फरिश्तों की कल्पना की गई थी, लेकिन आज हम उन चीज़ों को समझते हैं और अब उनको समझाने के लिए हमको किसी गॉड या किसी फरिश्ते की ज़रूरत नहीं पड़ती। किसी अननोन फिनोमेना को एक्सप्लेन करने के लिए किसी गॉड या किसी डिवाइन एंटिटी की कल्पना कर लेना खोज के रास्ते पर हथियार डाल देने जैसा है, और जिसका मतलब है कि आप उस चीज़ को अब कभी भी नहीं समझ सकेंगे। तो दोस्तों दैट्स ऑल फॉर टुडे। मिलते हैं जल्द ही एक नई वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.